So welcome to SHUKLA STUDY POINT दोस्तों, एंड स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं स्वागत करता हूं शिवम शुक्ला। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Geography यानी भूगोल से संबंधित जो प्रश्न होते हैं वो किस टॉपिक से पूछे जाते हैं। तो निवास एवं जनसंख्या टॉपिक आज हम चर्चा करेंगे। इससे जो है क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जा रहे हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक, तो BA 1st year का ये जो है पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसके अकॉर्डिंग उसमें जो है यूनिट 2 मतलब इकाई 2 के अंतर्गत निवास, जनसंख्या एवं बस्ती, ये, ये एक क्या है, एक लेसन है, एक अध्याय है। पूरे यूनिट जो है एक अध्याय पे ही बेस्ड है, वो अध्याय है जनसंख्या और बस्ती। तो इससे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, जिनमें से मैं इसका भाग एक लेकर आ रहा हूँ अभी इस चैनल पे। बाकी के इसके जो वीडियो होंगे वो वीडियो आपको बीए क्रैकर यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे। ठीक, इस पे जो है दूसरी सीरीज हम लाएंगे SHUKLA STUDY POINT पे, तो बीए क्रैकर पे इसके और सारे जो है आपको मिल जाएंगे पार्ट। इसके दो पार्ट इससे पहले जो है human Geography का हमने एक सीरीज चालू की है manav_bhugol की, उसमें हमने जो है दो वीडियो इससे पहले हो चुके हैं, जिसमें हमने निश्चयवाद, संभववाद, नवनिश्चयवाद, नियतिवाद, इन सभी को समझा है एक वीडियो के अंतर्गत। तो क्वेश्चन लिए थे हमने ऑब्जेक्टिव टाइप के। और इससे पहले वाला वीडियो जो था वो था उसकी प्रकृति को लेकर के manav_bhugol को उसको समझने की। तो BA 1st year का जो सेकंड पेपर है उसके अंतर्गत human Geography पूछी जाती है, तो उसके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। एक मॉडल पेपर के तौर पर आपको 2020 की परीक्षाओं में ये कारगर सिद्ध हो सकता था वीडियो, लेकिन अब ये 2020 का ना करके अगर आप इसको 21 का समझे, मतलब अगले की तैयारी करेंगे उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपको human Geography का नॉलेज इकट्ठा करना है तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चंस। तो कुछ इस प्रकार से क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे दोस्तों, तो बढ़िया क्वेश्चंस आपके सामने आने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता है कि आपकी परीक्षाएं जो है क्या हो चुकी हैं, जो है यूपी बोर्ड की सभी, मतलब यूपी की जितनी भी यूनिवर्सिटी है उनकी परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। आइए बात करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि सांस्कृतिक भूदृश्य में सबसे महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है। तो सांस्कृतिक भूदृश्य में जो सबसे महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है वो मानव को माना जाता है दोस्तों। ठीक, ये ध्यान रखिएगा। ऑप्शन दिया था खनिज पदार्थों को, पशुओं को, वनस्पति को, नहीं। इन सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? मानव है, क्योंकि मानव रहेगा तभी खनिज पदार्थ निकलेंगे, पशु ही तभी मनु-, मनुष्य पालेगा, उसके अंदर वनस्पति को उगने में मानव का भी एक अहम भूमिका होती है, तो इसीलिए जो है मानव सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि आज से कितने वर्ष पूर्व मानव के वर्तमान स्वरूप का विकास हो गया था? तो मानव का जो वर्तमान स्वरूप है, मतलब आज का जो स्वरूप है वो आज से कितने साल पहले जो है आ चुका था, मतलब हम लोगों की उत्पत्ति जो इस समय के मानव है उनकी उत्पत्ति कब हो चुकी थी, ये क्वेश्चन पूछा रहा था। तो आज से 10 लाख वर्ष पूर्व से जो है मानव वर्तमान स्वरूप पा चुका था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, इतिहास के प्रारंभिक काल में जनसंख्या वृद्धि का वृद्धि दर किस प्रकार की थी? तो मानव इतिहास के प्रारंभिक काल, जब इतिहास की शुरुआत हुई और जब मानव की उत्पत्ति हुई, तो उस समय के जो शुरुआती जो दौर था मानव के जीवन का उत्पन्न होने का, उस दौर में जो जनसंख्या वृद्धि दर थी, मतलब जैसे कि एक वृद्धि दर होती कि 10 साल पे या जितने भी जनगणना हो रही हो किसी देश की, तो 10 साल की जनगणना मान लिया है तो 10 साल में कितने परसेंट लोग ज़्यादा हुए हैं उसको, उसकी गणना की जाती है। तो जब प्रारंभिक काल था, हिस्ट्री उठा, उठा के आप देखोगे तो मानव इतिहास के प्रारंभिक काल में जनसंख्या वृद्धि दर जो हुआ करती थी वो धीमी हुआ करती थी, जबकि आज की जो जनसंख्या दर है वो जो है ज़्यादा है, मतलब बहुत अधिक है। ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न जो है बड़ा ही महत्वपूर्ण है, वो है कि जब मानव ने पौधों तथा पशुओं तथा का पालन पोषण किया, तो जब मानव ने पौधों तथा पशुओं का पालन पोषण किया, विकास की इच्छा अवस्था को किस क्रांति के नाम से जाना जाता है? तो विकास की इस अवस्था को, सॉरी, विकास की इस अवस्था को किस क्रांति के नाम से जाना जाता है? तो कृषि क्रांति के नाम से जाना जाता है, जब मानव ने पौधों तथा पशुओं का पालन पोषण करना शुरू कर दिया। ठीक, तो कृषि क्रांति के युग के नाम से वो जाना जाता है वो युग। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस समय मानव ने जीवाश्म ईंधन का उपयोग करना आरंभ कर दिया था दोस्तों? तो बात है वो 1770 ईस्वी की, तो 1770 ईस्वी में मानव ने जीवाश्म ईंधनों का उपयोग करना शुरू कर दिया था। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि 8000 ईसा पूर्व, ईसा के जन्म से 8000 वर्ष पहले मानव का जीवन प्रमुख रूप से किस कार्य पर निर्भर था? तो प्रमुख रूप से आखेट पर निर्भर था, कार्य करना। ठीक, ध्यान रखिएगा। तो पहले के मानव 8000 ईसा पूर्व के मानव क्या करते थे? पूरी तरीके से आखेट पर निर्भर हुआ करते थे, मतलब उसी के जो है अनुसार जो है उनका भोजन हुआ करता था, शिकार करते थे तभी उनका भोजन हुआ करता था, वही मुख्य व्यवसाय, वही सारी चीज़ें वही हुआ करती थी। व्यवसाय क्या करेंगे, केवल भोजन करता था पहले का मनुष्य। ठीक, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उसको तमाम प्रकार की इच्छाएं नहीं थी जैसे कि इच्छाएं आजकल हैं। ठीक, अगला प्रश्न है कि पृथ्वी के लगभग कितने प्रतिशत भाग में विरल जनसंख्या निवास करती है? तो 70% भाग पर विरल जनसंख्या मतलब क्या है, एक होता है घना, एक होता है विरल। तो विरल मतलब होता है दूर दूर, ठीक, विरल मतलब होता है क्या, दूर दूर, और सघन मतलब क्या होता है, नज़दीक नज़दीक, मतलब एक घनी आबादी हो। तो विरल जनसंख्या जो है पृथ्वी के 70% भाग पर, मान लिया अगर जो है 29% या 30% भाग पर स्थल खंड है, तो उस 30 में से 70% भाग, 30 का 70%, ठीक, सात त्रिक इक्कीस भाग जो है 70% भाग वो कितना है, तो 21%, मान लिया 100% है। ठीक, अब 100% भूमि है, उन 100% में से 70 जो है भूमि ऐसी है, मान लिया 100 बीघे की भूमि है तो 70 बीघे की जो भूमि है उस पर विरल जनसंख्या निवास करती है, बाकी की जो 30% भूमि है इस पर सघन जनसंख्या निवास करती है। ठीक, पृथ्वी के लगभग 70% भाग पर। अगले संख्या कौन से प्रदेशों में पाई जाती है? तो शीत प्रदेशों में जहाँ ठंडा एरिया होगा वहाँ पे विरल जनसंख्या होगी, वहाँ पे मानव से ज़्यादा नहीं रहेंगे। शुष्क प्रदेश जहाँ होंगे वहाँ पे भी नहीं रहेंगे, और पर्वतीय प्रदेशों में भी नहीं रहेंगे। कहाँ पे रहेंगे? तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में भी नहीं रहेंगे अधिकतर, अगर ऑप्शन में होता तब भी नहीं मानते। मैदानी क्षेत्रों में जो जनसंख्या घनत्व होता है वो अधिक होता है। ठीक, तो उपयुक्त सभी में क्या होता है, विरल जनसंख्या पाई जाती है इन सभी प्रदेशों में, शीत प्रदेशों में, शुष्क प्रदेशों में ज़्यादा ज़्यादा गर, शुष्क मतलब ज़्यादा गर्मी, शीत मतलब ठंडी, पर्वतीय मतलब जहाँ पे पर्वत वगैरह हो, तो ना पर्वत पे लोग रहना चाहते हैं, ना गर्मियों में ज़्यादा, ना ठंडियों में। ठीक, तो उपयुक्त तो सभी में जो है विरल जनसंख्या प्रदेश होते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। शुष्क प्रदेशों में मानव निवास के लिए प्रमुख समस्या होती थी। तो शुष्क प्रदेशों में मानव निवास के लिए जो प्रमुख समस्या होती थी, मतलब गर्मियों के महीने में तो क्या होती थी सबसे प्रमुख समस्या? जल का अभाव होता था, जिसके कारण से वो लोग वहाँ पे नहीं रहना चाहते थे। जल का अभाव क्यों होगा? क्योंकि जब गर्मी होगी तो जल सारे के सारे नदी तालाब के सूख जाएंगे और जो है वहाँ पे जो है जब जल नहीं बचेगा तो उसकी कमी हो जाएगी, जल की कमी मतलब जलाभाव हो जाएगा, इसलिए वहाँ पे जो है लोग वहाँ पे नहीं बसना चाहते थे। अगली प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मानव ओ सॉरी भारत में अत्यधिक ऊंचाई पर बसे नगर हैं, तो गुलमर्ग, लेह, पहलगाम, ये तीन के तीनों जो नगर हैं ये ऊंच सोनमर्ग ये सब है पर्वतीय क्षेत्र के इलाके हैं। ठीक, लेह आपको पता होगा, लेह लद्दाख क्षेत्र, ठीक, पहलगाम, तो ये सभी के सभी जो क्षेत्र हैं ये अत्यधिक ऊंचाई पर स्थित नगर हैं जो कि भारत के हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला है कि इनमें से कौन से दो विद्वान सर्वव्यापी मानते हैं? तो जलवायु को सर्वव्यापी मानने वाले विद्वान, मतलब सब जगह व्याप्त है जलवायु, ऐसा मानना इन दो विद्वान का, सेम्पुल तथा हंटिंगटन का। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न है कि जननांकी संक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किस विद्वान ने किया है? तो थाम थॉम्पसन ने किया है जन जननांकिकी संक्रमण के सिद्धांत की व्याख्या। संक्रमण मतलब फैलना, तो जनसंख्या का एक तरीके से फैलना, एक होता है जनसंख्या विस्फोट, तो माल्थस महोदय हैं उसके। जननांकिकी संक्रमण मतलब फैलने की, किस तरीके से जनसंख्या फैली पूरी, मतलब एक जगह पे हुआ होगा, मनुष्य रहे होंगे, उसके बाद धीरे धीरे फैले होंगे, तो सब जगह पे फैलने का जो ये थ्योरी दिया इन्होंने वो दिया है थॉम्पसन ने। जबकि एक है अपने जो है माल्थस, उन्होंने जन जनसंख्या विस्फोट और इन तमाम प्रकार की जनसंख्या किस तरीके से बढ़ती है इसको बताया है कि ज्यामितीय क्रम में, गणितीय क्रम में, इस तरीके से उन्होंने समझाया है। तो उसको समझेंगे तो पूरा डिटेल से समझेंगे। अगला प्रश्न है कि स्थानांतरण के कारण हो सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति अपने जगह को छोड़कर अलग बस रहा है तो उसके कोई कारण होंगे, तो उन्हीं कारण को पूछ रहा है। तो प्राकृतिक आपदाएं, अगर जहाँ पे बहुत ज़्यादा भूकंप वगैरह बाढ़ आ रही होगी वहाँ पे व्यक्ति नहीं रहना चाहेगा उस क्षेत्र का, तो इसलिए जो है प्राकृतिक आपदाओं आपदाएं भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जलवायु परिवर्तन भी जो है बहुत अच्छी भूमिका निभाता है इस विषय में कि स्थानांतरण हो व्यक्तियों का। और बीमारियां, अगर किसी कारणवश जो है बहुत ज़्यादा बीमारी फैल जाए, जो है महामारी जैसे कोरोना महामारी फैली है, अब किसी कोई ऐसा देश है जहाँ पे कोरोना महामारी नहीं है तो लोग वहीं पे जाना चाहेंगे। तो कोई ऐसी महामारी आ जाए, कोई ऐसी बीमारी आ जाए जिसका निदान जो है ना हो, तो लोग क्या करेंगे, स्थानांतरण करेंगे, उस स्थान को छोड़कर अलग चले जाएंगे। जैसे कि आजकल कोरोना महामारी फैली थी तो शहर के लोग गाँव में भाग रहे थे। क्यों भाग रहे थे? क्योंकि गाँव शहर की अपेक्षा गाँव में कम सघन, मतलब सघन आबादी कम है, विरल आबादी है, तो यहाँ पे जो है कोरोना संक्रमण की स्थिति कम होती है, जबकि शहरों में जो है अधिक होती है। ठीक, तो इसी कारण से यहाँ पे लोग भाग रहे थे। अगला प्रश्न है कि दोस्तों कल कालगुर्ली और कूलगार्डी की खानों में काम करने वाले श्रमिकों के लिए कितने किलोमीटर की दूर कितने किलोमीटर दूर से पानी आता है? तो कालगुरली और कुलगार्डी ये दो खाने हैं। यहाँ पे जो काम करने वाले व्यक्ति हैं उनके उनके मतलब ऐसा एक क्षेत्र है ये जहाँ पे दूर दूर तक पानी नहीं है। तो ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसको हमने जो है इंक्लूड करा इसमें। तो पंद्रह हज़ार सॉरी पंद्रह सौ साठ किलोमीटर दूर से जो है पानी आता है, मतलब लगभग एक दशमलव पाँच किलोमीटर सॉरी मतलब एक हज़ार पाँच सौ साठ किलोमीटर मतलब पंद्रह सौ साठ किलोमीटर दूर से पानी आता। सोच सकते हो पंद्रह सौ साठ किलोमीटर की बात करें, मीटर की नहीं है, किलोमीटर यहाँ पे है, ठीक। तो इतनी दूर से पानी इन लोगों के पीने के लिए आता है, सोचिए आप। तो ये दोनों ऐसी ऐसी खाने हो, कहाँ की खानी होगी? अब खान है तो खान जाहिर सी बात है जहाँ पे कोई वस्तु खनिज पदार्थ निकलेंगे वहीं खाने होंगी। अब वहाँ पे वो उतनी ऐसी व्यवस्था नहीं होगी जहाँ पे जो है जो है पानी निकले, वहाँ पे हो सकता है कि पेट्रोलियम वगैरह हो, ठीक। तो इसलिए ये सारी कंडीशन है वहाँ पे। अगला प्रश्न दोस्तों देख लेते हैं कि जनसंख्या की अधिकता किन किन स्तरों पर हो सकती है। जनसंख्या की जो अधिकता है वो किन किन स्तरों पर हो सकती है? तो स्थानिक, प्रादेशिक एवं राष्ट्रीय तीनों स्तरों पर जो है जनसंख्या की अधिकता हो सकती है। किसी देश की जो है राष्ट्रीय जनसंख्या भी बढ़ सकती है, स्थानिक भी बढ़ सकती है, प्रादेशिक भी हो सकती है। अगला प्रश्न है कि मछुआरों के गांव अधिकांश कहाँ स्थित होते हैं? तो मछुआरों के गांव कहाँ स्थित होते हैं दोस्तों? जहाँ पे नदी होगी, झील होगी, समुद्र होंगे, तो जाहिर सी बात है नदियों के तटों पर, झीलों के तटों पर, समुद्र के तटों पर, उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि सबसे प्रमुख अस्थायी आवास कौन सा है? तो सबसे प्रमुख अस्थायी आवास कौन सा है दोस्तों? भवन, ठीक। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। झोपड़ी, कब्र, गोदाम ये सब जो है अस्थायी नहीं अस्थायी क्षेत्र है, आवास है, अस्थायी आवास है। इन जो है जब काम चलाऊं एक बोल सकते हो कंपार्टमेंट के लिए इसको रखा जाता है। अगला प्रश्न है कि जिन बस्तियों के निवासी कृषि कार्य द्वारा जीवन यापन करते हुए कौन सी बस्तियां कही जाती हैं? तो जिन बस्तियों के निवासी कृषि कार्य के द्वारा जीवन यापन करते हैं, अगर कोई ऐसी बस्ती है जहां के लोग केवल कृषि पर आधारित हों, कृषि करके अपना जीवन यापन कर रहे हों, उन बस्तियों को क्या कहा जाएगा? ग्रामीण बस्ती कहा जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक। तो ग्रामीण परिवेश आपको पता होगा, गांव के लोग खेती ही करते हैं या फिर छोटी मोटी छोटा मोटा धंधा कर लेते हैं, बाकी सभी लोग खेती करते हैं। तो जब नब्बे परसेंट खेती है तो पूरा पूरी तरीके से उसको ग्रामीण बस्तियां बोलेंगे, मतलब जो है जीवन यापन उनका कृषि ही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक। बस मिलेंगे दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे जो है क्वेश्चंस की सीरीज लगभग प्रश्न है, जनसंख्या जो है इससे रिलेटेड निवास, जनसंख्या, बस्ती, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न हैं और उन प्रश्नों को मैं लाऊंगा धीरे धीरे। तो कल तक जो है वो वीडियो भी अपलोड कर देंगे, जो है बी ए करियर पे वीडियो आएगी, तो बी ए करियर को आप सब्सक्राइब करें और इस चैनल को जो है शेयर करें, सभी वीडियोस को शेयर करें, लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आती है दोस्तों आप सभी को, ठीक। और जो है मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एक नई जोश, नई उमंग, नई ऊर्जा के साथ आऊँगा आपके आपके सामने, ठीक है।